आप देखना शुरू कर दिए हैं BPS NEWS और मैं हूं संतोष कुमार पार्थ। hilsa अनुमंडल के टॉप टेन खबरों के साथ मैं हाजिर हूं। देखते हैं पहली खबर।
hilsa शहर के बुढ़वा महादेव मंदिर के पास दर्जनों राउंड फायरिंग, दो बसों के शीशे फूटे, कई लोग हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ, जल्द होगा खुलासा डीएसपी। hilsa के डीएसपी सुमित कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि hilsa शहर के बुढ़वा महादेव मंदिर के पास बदमाशों के द्वारा दो बसों के शीशे फोड़ डाले हैं एवं दर्जनों राउंड फायरिंग किया गया है। इस मामले को लेकर hilsa थाना के थानाध्यक्ष अभिजीत कुमार के नेतृत्व में एक विशेष टीम का गठन किया गया है। इस मामले को लेकर कई लोग को पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ किया है। इस दौरान कई लोग के नाम सामने उजागर हुआ है। hilsa थाना पुलिस आसपास के लगे सीसीटीवी फुटेज भी निकालने में लगी हुई है। hilsa के डीएसपी सुमित कुमार ने यह भी कहा कि जल्द इस मामले को लेकर खुलासा किया जाएगा।
देखते हैं हम दूसरी खबर।
सोमवार को hilsa के डीएसपी सुमित कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि hilsa शहर के बिहारी रोड के बुढ़वा महादेव के पास बदमाशों के द्वारा दो बस के शीशा फोड़ दिया गया था और उत्पात मचाया गया था। इस मामले को लेकर यात्री बस पर हमला करने वाले तीन बदमाश को पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जबकि hilsa थाना में नौ लोगों पर नामजद एवं दस लोग के विरुद्ध अज्ञात पर प्राथमिकी दर्ज किया गया है। यात्री बस के मैनेजर के द्वारा रंगदारी मांगने का आरोप भी लगाया गया है। पुलिस और भी जांच पड़ताल कर रही है और जो फरार अभियुक्त है उसे गिरफ्तारी के लिए hilsa थाना पुलिस छापेमारी कर रही है।
देखते हैं अब तीसरी खबर।
दयालपुर गांव के पास बदमाशों ने एक युवक को मारपीट कर किया जख्मी। hilsa थाना क्षेत्र के दयालपुर गांव के पास सोमवार को बदमाशों ने एक युवक को मारपीट कर जख्मी कर दिया। जख्मी युवक की पहचान hilsa थाना क्षेत्र के दयालपुर गांव निवासी राजकुमार के अठारह वर्षीय पुत्र दिशांत कुमार के रूप में किया गया। आसपास के लोगों की मदद से आनन फानन में युवक को इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल hilsa में लाकर भर्ती कराया गया। बता दें कि दो बाइक की आपस में टक्कर हुआ था, उसी बात को लेकर मारपीट हुआ है। इस मामले को लेकर hilsa थानाध्यक्ष अभिजीत कुमार ने बताया कि पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल कर रही है।
देखते हैं अब चौथी खबर।
मिल्कीपर गांव में कृषि का कार्य करने के दौरान सर्पदंश से किसान हुए घायल। जहानाबाद जिले के घोसी थाना क्षेत्र के अंतर्गत मिल्कीपर गांव में कृषि का कार्य करने के दौरान एक किसान सर्पदंश से घायल हो गए। आसपास के लोगों की मदद से आनन फानन में इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल hilsa में लाया गया। घायल किसान की पहचान सिद्धि के 25 वर्षीय पुत्र राजकिशोर यादव के रूप में किया गया। hilsa अनुमंडलीय अस्पताल के चिकित्सक के देखरेख में इलाज चल रहा है। परिजन ने बताया कि सर्पदंश से किसान घायल हो गए हैं।
देखते हैं अब पांचवी खबर।
सोमवार को hilsa मंडल अस्पताल में इलाज कराने के लिए मरीजों की काफ़ी संख्या में भीड़ देखी गई। अस्पताल के उपाधीक्षक राजकिशोर राजू ने बताया कि तीज पर्व था, जिसको लेकर तीन दिन तक सभी लोग पर्व में बिजी थे। उसके बाद रविवार का दिन था और सोमवार के दिन काफ़ी संख्या में भीड़ देखने को मिला। यहाँ तक कि पंक्तिबद्ध कतार में लंबी कतार था रजिस्ट्रेशन कराने को लेकर, क्योंकि दो रुपये का रजिस्ट्रेशन कराया जाता है, उसके बाद ही मरीजों का इलाज डॉक्टर के अनुसार किया जाता है, जो कि यह तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं। सोमवार को काफ़ी संख्या में भीड़ hilsa मंडलीय अस्पताल में देखने को मिला है, जहां मरीजों का इलाज कराने के लिए लोग आए थे। करीब बताया जा रहा है कि 300 के ऊपर मरीज आए थे सोमवार को।
देखते हैं अब छठी खबर।
सोमवार को hilsa अधिवक्ता संघ के मुख्य दरवाजे के पास में जमकर मारपीट होना शुरू हो गया और लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गया। बताया जाता है कि किसी बात को लेकर एग्रीमेंट हुआ था और पैंतीस हज़ार रुपया बाकी था, उसी बात को लेकर दोनों कोर्ट में पहुंचे थे एक दूसरे पर प्राथमिकी दर्ज करने के लिए, लेकिन भिड़ंत हो गया और जमकर एक दूसरे के पर लात घुसा बरसाना शुरू कर दिए। इस दौरान हाँ, शर्ट भी फट गए हैं, कपड़े भी फट गए हैं। लोगों को समझाने बुझाने के बाद यह मामला शांत हुआ।
देखते हैं अब सातवीं खबर।
आगामी दुर्गा पूजा को लेकर तैयारियां शुरू हो गया। वैसे में hilsa शहर के श्री बड़ी दुर्गा पूजा समिति के द्वारा तैयारी की जा रही है। सोमवार को hilsa शहर के थाने के पास में बैनर लगाया गया है, जिसमें बताया गया है कि तीन अक्टूबर से कलश स्थापना होगा एवं 12 अक्टूबर को भव्य शोभा यात्रा hilsa शहर में निकाला जाएगा।
देखते हैं अब आठवीं खबर।
nalanda के एसपी अशोक मिश्रा ने जानकारी देते हुए बताया कि nalanda जिला में आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाने हेतु मंगलवार को nalanda जिला के विभिन्न थाना के थानाध्यक्ष एवं डीएसपी के साथ में बैठक किया जाएगा, जहां बैठक में समीक्षा किया जाएगा अपराध नियंत्रण को लेकर और नए आपराधिक कानून को लेकर।
देखते हैं अब नौवीं खबर।
बता दें कि सोमवार को इस्लामपुर के राजद कार्यालय में विधायक राकेश कुमार रोशन जनता दरबार लगा लोगों की समस्या सुनने का काम किया। इस दौरान इस्लामपुर प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न पंचायत के आए हुए लोगों ने उनके सामने एक एक कर समस्या रखने का काम किया। विधायक राकेश कुमार रोशन ने एक एक कर समस्या सुना और संबंधित पदाधिकारी को फोन के माध्यम से समस्या का निदान हेतु अवगत कराने का काम किया है। सोमवार को एकंगरसराय प्रखंड क्षेत्र के कुशियामा गांव के ग्रामीण hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार से मुलाकात किया। इस दौरान ग्रामीणों ने बताया कि सरकार के द्वारा संचालित नल जल योजना है, जिसका मोटर खराब है, जिसका मरम्मत कर सुधारा जाए, जिसको लेकर एक आवेदन दिया है। hilsa के एसडीओ प्रवीण कुमार आवेदन के आलोक में कार्यपालक अभियंता पीएचईडी विभाग को समस्या का निदान करने हेतु निर्देश दिया है।
अब तक जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें। धन्यवाद।